हेलो गाइस, तो आज हम आए हैं जनपथ की गुजराती लेन मार्केट दिल्ली। इस मार्केट में बहुत ही यूनिक सामान मिलता है और यहाँ की बोहो बैग्स तो बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं क्योंकि वो गुजराती बैग हैं और वो बहुत एक्सपेंसिव होते हैं। अगर आपको यहाँ से शॉपिंग करनी है तो आप साढ़े बारह बजे से एक बजे के टाइम आएँ, आफ्टरनून में यानी दोपहर में। बहुत ही कम पैसों में भी ये आप यहाँ से सामान ले जा सकते हैं क्योंकि वो इनकी बौनी का टाइम होता है। और आप इस मार्केट में अगर दोपहर में दो तीन बजे करीब आएंगे तो ये बहुत ही एक्सपेंसिव सामान यहाँ पर मिलता है। तो ये जो बैग्स आप देख रहे हैं इसके प्राइस हैं पाँच पाँच सौ रुपये। और मैं आपको वो बोहो बैग दिखाऊंगी जिसकी वजह से मार्केट बहुत ही यूनिक है और बहुत ही महंगे महंगे बैग्स हैं वो। और भी तरीके के यहाँ पर बैग्स मिलते हैं, नॉर्मल वाले भी। यहाँ पर प्रॉपर हैंडमेड सामान मिलता है। और ये मार्केट बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, एक प्रॉपर एक लाइन में है शॉप्स वगैरह, इसीलिए इसे गुजराती लेन बोलते हैं। और यहाँ पर आने के लिए आपको जनपथ मेट्रो स्टेशन पर उतरना होगा। जनपथ इसके नियर बाई मेट्रो स्टेशन है। तो देखिए यहाँ पे हैंड बैग भी हैं, सब टाइप के बैग पर्स वगैरह यहाँ पर मिल जाएंगे। कुशन्स कवर भी हैं, डाइनिंग टेबल कवर भी हैं, यानी घर का भी सामान बाकी का सारा मिल जाएगा यहाँ पे। और मैं इस मार्केट में आई हूँ शाम में, ये साढ़े पाँच बजे का टाइम है, साढ़े पाँच से छः बजे के बीच का टाइम है। और इस टाइप का बैग तो मैंने जनपथ मार्केट में भी देखा था। ये बैग भी काफ़ी अच्छा है क्योंकि इसमें एक छोटा सा पॉकेट बैग भी है। इसके प्राइस हैं पाँच सौ रुपये। बाकी आप यहाँ से बार्गेनिंग करके भी ले जा सकते हैं। ये पर्स आप देख सकते हैं, इसके प्राइस हैं छः सौ रुपये और इस वाले प्राइस डेढ़ सौ रुपये। ये भी डेढ़ सौ रुपये का प्राइस में है और ये दो सौ रुपये के प्राइस में। लेकिन यहाँ पर जो बोहो बैग्स हैं वो बहुत एक्सपेंसिव हैं। ये बैग यहाँ पर तीन सौ रुपये का मिल रहा है, जो कि एक सौ बीस रुपये का मैंने लाजपत नगर मार्केट में पूछा था ये बैग। और इस टाइप के बैग भी यहाँ पर हैं दो सौ से ढाई सौ रुपये की रेंज में।
तो देखिए यहाँ पे डाइनिंग टेबल, कुशन्स कवर, बहुत कुछ बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में मिल रहा है यहाँ पे। और यहाँ पे कॉलेज वगैरह के बैग्स भी मिल रहे हैं। आप यहाँ से ऑफिस, कॉलेज वगैरह के लिए बैग ले जा सकते हैं। ये बैग बहुत ही अच्छा लग रहा है। और ये वाला जो ब्लू वाला बैग है मुझे ये बहुत अच्छा लगा, काफ़ी डिफरेंट ऑन काफ़ी अट्रैक्टिव भी है। इसके प्राइस जो थे वो पाँच सौ रुपये थे और इन बैग्स के प्राइस ढाई ढाई सौ रुपये है। इसका जो प्राइस है वो चार सौ रुपये है। और भी यहाँ पे डिफरेंट टाइप के बैग्स हैं, कुछ ज़्यादा भी हैवी टाइप के हैं। और आजकल पोटली वाले जो बैग होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, लहंगे वगैरह साड़ी वगैरह पे। ये पोटली वाले बैग जो लास्ट में रखे हैं। ये येलो वाला भी काफ़ी अच्छा है, ये आप कॉलेज वगैरह के लिए, ऑफिस वगैरह के लिए ले जा सकते हैं। मेरी आज आवाज़ थोड़ी कम निकली है, थोड़ा गला ख़राब होने की वजह से। तो देखिए ये वो बोहो बैग्स हैं जिसकी वजह से ये मार्केट बहुत ज़्यादा फेमस है। इवन ये बहुत एक्सपेंसिव हैं, ये दो दो ढाई ढाई हज़ार रुपये से इसकी स्टार्टिंग रेंज है। ये बहुत एक्सपेंसिव लगे मुझे तो, दो ढाई हज़ार रुपये के अकॉर्डिंग। सब कलर के आपको यहाँ पर बोहो बैग्स मिल जाएंगे। पर ये हैवी होते हैं, इन पर बहुत ज़्यादा वर्क होता है। ऐसा नहीं होता कि मतलब ये पहली बात तो यूनिक है, इसी मार्केट में मिलते हैं, ये हैंडमेड होते हैं और इसकी वजह से ये बहुत एक्सपेंसिव भी हैं। और आपको यहाँ पे हर कलर का बोहो बैग मिल जाएगा। तो बहुत ही अच्छा अच्छा यहाँ पे सामान मिल रहा है एकदम अफोर्डेबल प्राइस में। काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पे घूम के। तो आप ये बोहो बैग ले जा सकते हैं, जैसे अगर आप राजस्थान वगैरह कहीं घूमने जा रहे हो तो लॉन्ग स्कर्ट टॉप के ऊपर ये बोहो बैग तो एकदम, और उसके साथ ये जंग ज्वेलरी वाले इयररिंग्स, ओ my God, एकदम अलग ही लुक लगेगा। और इनके पास बहुत ही अच्छे अच्छे जो है वो कुर्ती वगैरह भी हैं। तो यहाँ पे कपड़े भी मिलेंगे बैग्स के साथ साथ में। और यहाँ पे जंग ज्वेलरी और स्टोन वाली ज्वेलरी, सारी ज्वेलरी भी मिल जाएगी आपको। पर ये बहुत एक्सपेंसिव सामान है यहाँ पे। और देखिए यहाँ भी बोहो बैग्स मिल रहे हैं, ये छोटे वाले बोहो बैग्स हैं।
और ये छोटा सा ब्लैक वाला पर्स है, इसका प्राइस पता है कितना दे रहे थे? एक हज़ार रुपये। इतने एक्सपेंसिव होते हैं ये बैग्स, इतने अच्छे लगते हैं देखने में और इसका प्राइस जो है बस बहुत ज़्यादा हो जाता है। और इसके साथ साथ आप यहाँ देख सकते हैं साड़ी वगैरह के लिए लेस भी मिल रही है। काफ़ी कुछ लेस जो है काफ़ी हैवी भी हैं, इन पे इतने बड़े बड़े नग लगे हुए हैं। और कुछ जो लेस हैं वो नॉर्मल हैं, सिंपल वाली लेस है। तो देखिए हर तरीके की लेस आपको यहाँ पर मिल जाएगी, हर कलर में लेस आपको यहाँ मिल जाएगी। और यहाँ जो लेस मिलती है वो बहुत ही अच्छी लेस है, क्योंकि वो बनारसी साड़ी, स्टोन वाली साड़ी, किसी भी साड़ी पे आप लगा सकते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर बनारसी साड़ी, जॉर्जेट वाली साड़ी, सभी तरीके की साड़ी मिल रही है। सिल्क की साड़ी, बहुत महँगी महँगी साड़ी है। प्राइस तो इनके बहुत एक्सपेंसिव होते हैं। बाकी अगर आपको बार्गेनिंग करनी आती है तो आप यहाँ से अच्छे प्राइस में भी शॉपिंग कर सकते हैं। और यहाँ पे लहंगे वगैरह भी हैं सब तरीके के। और यहाँ की ज्वेलरी का, यहाँ यहाँ जो जंग ज्वेलरी है एकदम परफेक्ट है, यानी आपको जंग ज्वेलरी का सारा सामान आपको यहाँ पर मिल जाएगा इस मार्केट में। देखिए पैरों में पहनने के लिए आप देख सकते हैं इसको। और यहाँ पर पायल, नेकलेस, सारी चीज़ें हैं जंग ज्वेलरी वाली। इयरिंग्स की भी काफ़ी अच्छा कलेक्शन है। और आप देख सकते हैं नेकलेस भी हैं, इतने बढ़िया बढ़िया नेकलेस हैं। बहुत ही अच्छा अच्छा सामान यहाँ पर मिल रहा है। और यहाँ इस मार्केट में एनआरआई लोग आते हैं। तो देखिए यहाँ भी जो है लेस का बहुत ही अच्छा कलेक्शन इनके पास रखा है, पर ये लेस काफ़ी एक्सपेंसिव है। साड़ियाँ भी हैं यहाँ पर, बहुत अच्छी अच्छी साड़ी वगैरह भी मिल रही है। हर कलर में आपको यहाँ पे लेस मिल जाएगी। कुछ पे नॉर्मल सा सिंपल सा वर्क होगा, कुछ पे हैवी सा वर्क होगा। सब तरीके की लेस जो है यहाँ पर अवेलेबल है। उसके बाद dining table cover, cushions cover, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी एक ही मार्केट के अंदर।
और देखिए कितनी सिंपल सी एकदम छोटी सी ये मार्केट है। ये है बोहो बैग्स जिनके बारे में मैंने अभी आपको बताया था। इसका कलर भी काफ़ी अच्छा लग रहा है और इसमें सारे कलर आपको मिल जाएंगे। इनके पास तो बहुत ही अच्छा कलेक्शन है बोहो बैग्स का। और सिंपल वाले बैग्स भी हैं इनके पास में और कुछ ज़्यादा बड़े बैग भी हैं बोहो में ही, काफ़ी बड़े बड़े बैग। ये ब्लैक वाला बहुत अच्छा लग रहा है। जो एकदम छोटे होंगे बोहो बैग वही आपको सस्ते मिल सकते हैं। बाकी इसकी जो रेंज है वो स्टार्ट ही दो ढाई हज़ार रुपये से होती है। दो हज़ार या ढाई हज़ार रुपये से स्टार्टिंग है इसकी। क्योंकि मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि दो हज़ार रुपये के ऊपर ये नहीं देते हैं, ढाई हज़ार रुपये से स्टार्टिंग होती है बोहो बैग्स की। बाकी आप ये वाले बैग जो हैं कम करके भी ले जा सकते हैं बार्गेनिंग वगैरह में। और हर तरीके के बैग इनके पास अवेलेबल हैं। पोटली वाले बैग भी हैं, ये भी आप सूट साड़ी लहंगे पे लगा सकते हैं। वैसे मार्केटिंग मार्केट जो है काफ़ी you know expensive है और काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि यहाँ पे जो चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी वो बाकी की मार्केट में नहीं मिलेंगी क्योंकि यहाँ की चीज़ें काफ़ी यूनिक हैं। ये हैंडमेड है और ये गुजराती हैं क्योंकि गुजरात का सामान आपको मिल जाएगा सारा। काफ़ी अच्छा लग रहा है हमें क्योंकि यहाँ पे साड़ी का कलेक्शन काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे ज़्यादा रश नहीं रहता है इस मार्केट में, इसकी ये भी खासियत है। यहाँ पे जो रश आपको देखने को मिलेगा वो छः सात बजे करीब मुझे लगता है होगा। तो देखिए यहाँ पे सिल्क की साड़ी जो है आंटी इसको फोल्ड कर रही है, सिल्क की साड़ी है और इसका जो प्राइस है वो है फाइव थाउजेंड यानी पाँच हज़ार रुपये। और इसमें बहुत अच्छे अच्छे कलर भी यहाँ पर हैं इनके पास में।
बहुत अच्छे अच्छे कलर हैं इन आंटी के पास में साड़ियों के। देखिए कितनी प्यारी प्यारी साड़ी आपको यहाँ पर मिलेंगी सिल्क की देखने के लिए। ये भी बहुत अच्छी है, पिंक और ग्रीन वाला कॉम्बिनेशन। और ये ब्लैक वाली साड़ी है, आप देख सकते हैं। ये ब्लैक साड़ी है, काफ़ी डिफरेंट साड़ी है, इसमें एकदम प्रिंटेड है, बहुत ही अच्छा है, इस पर प्रिंट हुआ हुआ है। और भी बहुत अच्छी अच्छी सिल्क की साड़ी इन आंटी के पास है। और इस सिल्क की साड़ी का भी काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन है। यहाँ पर बनारसी साड़ी और नॉर्मल जॉर्जेट वाली साड़ी भी इनके पास है। साड़ी के साथ साथ इनके पास लेस भी है। लेकिन इस मार्केट के अंदर क्या है ना, स्टार्टिंग की जो दस, आठ दस दुकानें हैं वो ज़्यादा अट्रैक्टिव हैं। तो देखिए यहाँ पे लॉन्ग स्कर्ट वगैरह भी बहुत अच्छा लग रहा है। और ये साड़ी का आप देख सकते हैं ना, ब्लैक silk saree का कॉम्बिनेशन, इतना अच्छा कॉम्बिनेशन और कलेक्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, बहुत ही यूनिक है। स्टार्टिंग की आठ दस दुकानें तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है काफ़ी। उसके बाद ही जो मार्केट है वो बोरिंग सी हो जाती है। देखिए ये आंटी भी यहाँ पर लेस ले रही हैं। ये इस टाइप की लेस भी आपको मिल जाएंगी यहाँ पे। ये राजस्थानी टॉप टाइप के है। यहाँ भी लेस का एकदम सिंपल सी लेस है, काफ़ी अच्छा कलेक्शन है।
तो गुजराती लाइन जो है बहुत सिंपल सी जो है मार्केट है, बट इसमें यूनिक एंड इंटरेस्टिंग सामान है। यहाँ पे गुजरात का सारा सामान मिलता है। गुजरात के boho bags, Gujarati sari, you know Banarasi sari, और यहाँ पे राजस्थानी भी बहुत अच्छा सामान मिलता है। तो ये मार्केट काफ़ी यूनिक है। जो सामान इस मार्केट में आपको मिलता है वो आपको किसी और मार्केट में नहीं मिलेगा, क्योंकि ये एक्सपेंसिव इसलिए है क्योंकि यहाँ पे हैंड क्राफ्ट सामान मिलता है, यानी हैंडमेड सामान। दुपट्टा कितना अच्छा है ये। ऐसे यहाँ पे साड़ियों के साथ साथ दुपट्टे भी मिलते हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे दुपट्टे, सूट वगैरह भी बहुत अच्छे अच्छे, कुर्ती वगैरह भी, टॉप वगैरह भी। यहाँ पे देख सकते हैं कितने अच्छे अच्छे दुपट्टे हैं। तो लगभग मैंने सारी मार्केट को विज़िट कर लिया है। बस ये लास्ट की शॉप है, आप देख सकते हैं दो चार शॉप लास्ट की हैं। यहाँ भी साड़ी वगैरह की शॉप है, काफ़ी अच्छा साड़ी का कलेक्शन है इनके पास में। तो आप यहाँ से साड़ी, बैग्स वगैरह परचेज़ कर सकते हैं। तो गाइस एंड आई होप आपको ये व्लॉग बहुत पसंद आया होगा। मैंने पूरी मार्केट आपको दिखाई है लास्ट तक में, मतलब मैं इसको ले जाऊंगी मोबाइल को, लास्ट तक में मैं आपको दिखाऊंगी कि इस मार्केट में स्टार्टिंग से लास्ट तक कैसी शॉप्स वगैरह हैं, क्या-क्या सामान मिलता है। अब यहाँ पर साड़ी और ये, ये जो लॉन्ग स्कर्ट वगैरह हैं, यही सामान लास्ट में है। तो देखिए ये सब सामान है लास्ट में। एंड आई होप आपको ये व्लॉग बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। और ये ब्लॉग बहुत ही अच्छा है क्योंकि इस मार्केट के बारे में मैंने आपको बताया है, फुल टूर कराया है मार्केट का। तो अगर आपको मेरा ये व्लॉग पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching this video.